आज हम जानेंगे कि कर्मों का कठोर बंध न हो, इसके लिए क्या करें या फिर निकाचित कर्म बंध से कैसे बचें। कर्मों का बंधन हो रहा है ये महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण ये है कि कर्मों का बंधन किस रूप में, किन भावों के साथ हो रहा है। कठोर क्रूर भावों से हो रहा है या मंद हल्के भावों से या जागरूक उदासीन भावों से। कर्म फल का निर्णय आपकी क्रूरता, कठोरता भावों के आधार पर मिलता है। कठोर, तीव्र, क्रूर, गुस्से या अभिमान में किया गया कर्म उतना ही ज़्यादा समय के लिए आत्मा से चिपका रहेगा, दुख देगा और उस कर्म को भुगते बिना छुटकारा भी नहीं है। इसे ही निकाचित कर्म कहते हैं। ये कर्म एक बार बन गया तो बन गया, फिर इसमें किसी सुधार की गुंजाइश नहीं। यानी ऐसे कर्म करने के बाद चाहे आप कितना ही पछतावा या प्रायश्चित करें, ये कर्म निष्फल नहीं जाता, ये फल देकर ही रहेगा, चाहे आप कितनी ही बार मिच्छामि दुक्कड़म या सॉरी बोले, इसका फल कम होने वाला नहीं है। ये ऐसा कर्म है जिसके फल देने की शक्ति को हम कम ज़्यादा नहीं किया जा सकता या नहीं कर सकते। ना ही निकाचित कर्मों का संक्रमण होता है। कई कर्म पुद्गल पुण्य से पाप और पाप से पुण्य में बदल जाते हैं, पर ये एक ऐसा कर्म है जो बस अपनी एक ही अवस्था में रहता है, अपना फल देकर ही शांत होता है। जैसे हमने देखा होगा कोर्ट में जज उन्हीं अपराधी को ज़्यादा सज़ा सुनाते हैं जो क्रूर भावों से, कठोर भावों से अपराध करते हैं। एक ही हत्या की सज़ा दो अलग-अलग व्यक्तियों को अलग-अलग दी जाती है। जिसने क्रूर भाव से हत्या की, लाश के टुकड़े किए, तो ऐसे व्यक्ति को मृत्युदंड की सज़ा दी जाती है और जो और जो सिर्फ गुस्से में आकर हत्या करते हैं उन्हें आजीवन कारावास। कहने का तात्पर्य ये है कि आपके क्या भाव थे जब आपने कर्म किया। सहज में बिना किसी प्लानिंग के किसी को मार दिया तो उसकी सज़ा होगी कम, और प्लानिंग के साथ मार कर दूसरों को गुमराह करके शरीर के टुकड़े टुकड़े करने वाले का भाव कैसा होगा आप समझ गए होंगे। वैसे ही कुछ कर्म हो गए उसकी इतनी बड़ी सज़ा नहीं मिलती और ना ही निकाचित रूप में कर्म बंधते हैं। प्लानिंग के साथ क्रूर दुष्ट भाव से कर्म फल की चिंता किए बिना जो घोर कर्म हो जाता है उसकी सज़ा को फिर किसी भी उपाय से कम नहीं किया जा सकता। उसको भोगना ही हमारी नियति बन जाती है। भोगे बिना छुटकारा नहीं, चाहे हंसकर भोगे या रोकर, भोगना ही होगा हर हाल में। इसलिए महावीर कहते हैं होश में रहकर कर्म करो, जानते हुए कर्म करो तो पूरी सजगता रहेगी। सजगता में कोई कर्म कठोर रूप में बंधेगा नहीं। इसलिए अवेयरनेस या जागरूकता का इतना महत्व है। इसका मतलब ये है कि आप पूरे होश और हवास में कर्म कर रहे हैं, जानते समझते हुए कर्म कर रहे हैं, बस यही रास्ता है कर्म से बचने का, कर्म बंधनों से मुक्त होने का और कठोर फल को न पाने का। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।